Hello everyone, welcome back to sweet simple life. कैसे हो आप सब? सो, सबसे पहले तो या मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी कि जिन जिन लोगों की इस हफ्ते kidney transplant होने वाली है, क्योंकि तीन चार लोगों ने मुझे कांटेक्ट किया था इंस्टा पे कि उनकी जस्ट उनकी एक हैप्पीनेस थी वो मेरे साथ शेयर करना चाहते थे। सो, मैंने आपको पर्सनली तो विश किया ही है। सो, यहाँ भी हम सब उनके लिए दुआ करेंगे, प्रार्थना करेंगे कि उनकी kidney transplant सक्सेसफुली हो और उनकी सेहत हमेशा के लिए हेल्दी रहे। सो, चलिए व्लॉग को start करते हैं। यहाँ पे मैंने मेथी की भाजी जैसे लास्ट टाइम व्लॉग में बताया था लेके आई थी। सो, इसे मैं बस साफ़ कर रही हूँ और जो वैक्सीन लगी थी इस हिसाब से थोड़ा सा फीवर चिली फील हो रही है। सो, इतना मैं थिक जैकेट पहन के बैठी हूँ, बार बार ये हुडी चढ़ाने का ट्राई कर रही हूँ लेकिन निकल जा रही है और हाथ भी गंदे हैं तो ठीक से कर भी नहीं पा रही हूँ। लेकिन एनीवे यहाँ पे मेथी की भाजी और जो आ, क्या बोलते हैं वो लाई थी ना, हल, हल्दी बोलते हैं, येलो वाली अम्बा हल्दी बोलते हैं हम लोग, सो उसी को मैं साफ़ कर रही हूँ। और हम हम जैसे जो kidney transplant के पेशेंट होते हैं उनको ये हल्दी वगैरह तो बहुत खानी चाहिए। इतनी एक्सट्रीम भी नहीं लेना है, जैसे मैंने एक ब्लॉग में भी कहा था कि एक्सट्रीम भी नहीं लेना है, लेकिन यस ये बहुत ही हेल्दी होती है हमारी बॉडी के लिए। सो जितनी मिली थी उतनी लेके आई थी। और ये मेथी की भाजी बहुत ही गंदी वाली आई थी इस बार, लेकिन चलो जितनी निकली उतनी सही है। सो मेथी का गोटा बनाऊंगी आज मैं यहाँ लंच में। और दही चाहिए मुझे उसके लिए, सो दही बिल्कुल भी ख़त्म हो गई थी। सो सबसे पहले मैं यहाँ दही जामन के लिए रख दूँगी, बहुत ही अर्ली मॉर्निंग थी ये। सो दही में तब तक हो जाएगी चार पाँच घंटे में। और वो ये क्या बोलते हैं इंस्टेंट पॉट में बना रही हूँ इसे, सो आराम से हो जाती है बिना फेल हुए वो। सो यहाँ पे मैंने ये आ, उसका जो होता है ना दही थोड़ा सा जामन के लिए वो निकाल लिया है रूम टेम्परेचर के लिए फ्रिज में से। और दूध यहाँ ठंडा होएगा तब तक वो भी रूम टेम्परेचर हो जाएगा। सो यहाँ ये देखिए मलाई किस तरह की इतनी मलाई निकली है, बहुत ही कम ही होल मिल्क है, बहुत ही कम मलाई निकलती है और एकदम से इसे हम खाते हैं तो, तो भी रबड़ जैसी होती है। इंडिया में कैसे इतनी सॉफ्ट वाली होती है वो नहीं होती, लेकिन चलो जो भी है मुझे मलाई बहुत ही पसंद है तो जो भी निकलती है मैं खा लेती हूँ उसे। सो यहाँ बस दूध भी ठंडा हो गया है, इसे अच्छे से स्प्रेड कर लिया मैंने दही को और दूध उसमें डाल दूँगी। सो ये इंस्टेंट पॉट में यहाँ मैं थोड़ा सा पानी डाल दिया है। यहाँ जिस तरह से हम हमारे रेगुलर कुकर में पानी डालते हैं ना नीचे, उस तरह से इसमें भी डालना है। सो दूध यहाँ डाल के मैंने अच्छे से मिला लिया है इसे, अच्छे से फेंट, हम फेंटते हैं ना उस तरह से फेंट लेना है। जहाँ दही तो बनाना सबको ही आता होगा, लेकिन मैं जिस तरह से बनाती हूँ वो आपको बता रही हूँ। बहुत ही थिक काइंड दही बनी थी, मैंने आगे भी आपको बताया थोड़ी सी क्लिप उसकी। सो, इसका ढक्कन ओरिजिनल आता है, मैं उस वो नहीं कवर करूँगी, इसमें ज़रूरत नहीं है। जस्ट रेगुलर मेरा जो लीड है ना उसी को मैं कवर कर दूँगी। यहाँ योगर्ट का ऑप्शन दिया गया है।
सो, इसे मैं ऑलरेडी मेरे पाँच घंटे की इंस्टेंट पॉट में ज़्यादा कुछ यूज़ नहीं करती, सिर्फ दही के लिए ही यूज़ होता है। तो ऑलरेडी फाइव आवर्स सेट था, लेकिन आपको बताने के लिए बता रही हूँ कि आप प्लस माइनस का सिंबल दिया है, इसे आप कम ज़्यादा कर सकते हो अपने हिसाब से आवर. सो, इस तरह से जब वो बीप होता है ना तो वो ऑन हो गया, दैट मीन्स ये इंडिकेट करता है। सो बस ये पाँच घंटे अपने आप दही होते रहेगी। और उसके बाद यहाँ पे स्मूदी बन रही है, मौसमी को स्मूदी पीनी है, सो वही बना रही है, स्पिनच डाल रही है उसके अंदर, ये ब्लूबेरी डाल रही है। एक्चुअली मुझे स्मूदी हम लोगों के लिए भी बहुत अच्छी रहती है, लेकिन मैं इतनी बड़ी फ़ैन नहीं हूँ स्मूदी की, सो मुझे इतना पसंद नहीं आता स्मूदी। सो इसके अंदर ये सारे इंग्रेडिएंट्स वो डाल रही है, कुछ कुछ आपको बता रही है <laughs> उसमें। और ये कोको पाउडर भी है थोड़ा सा। सो जैसे मैंने कहा, मेरा अगर फास्टिंग वगैरह हो गया ना तो मैं स्मूदी ले लेती हूँ, बनाना और ब्लूबेरी वाला, वो भी स्ट्रॉबेरी हो गया, बनाना हो गया, ये सारी चीज़ें स्पिनच बिनच वगैरह की मुझे पसंद नहीं आती है। सो अदरक बस मैंने भिगो के रखी थी सुबह, वो भी साफ़ हो गई है, अच्छे से धो लिया है। मैंने आगे भी एक व्लॉग में बताया था कि अच्छे से अदरक को तो बहुत ही अच्छे से धोना है, क्योंकि वो ग्राउंड में से निकलता है तो बहुत मिट्टी होती है उसमें। सो इसे भी धो के अच्छे से स्टोर करना चाहिए
Hungry, you know that.
No, but it's lunchtime.
हमें।
She's hungry.
ऐसा नहीं है कि बस खुले पानी में तुरंत ही धो लिया, वो मिट्टी नहीं जाएगी फिर उसमें।
Look at you. I know you're hungry. Eat it.
सो ये बिल्ली के भी देखो कितने नखरे हैं ना, दूध और वो रोटी दी थी वो नहीं खाई उसने, सिर्फ दूध दूध पी लिया उसमें से, अब उसको food चाहिए।
You can try just a little bit. Try a little bit. No?
सो हमें अभी इसका पता भी नहीं चलता इसको क्या पसंद है क्या नहीं, रोज़ कुछ ना कुछ करते रहते हैं, दूध और रोटी भी देते ही रहते हैं लेकिन वो नहीं खाती है।
Okay.
सो इसका food ही उसको पसंद है। सो और मेथी की भाजी यहाँ साफ़ हो गई, मैंने भिगो के रखी थी। सो मैं काटने के बाद नहीं धोती हूँ क्योंकि वो बहुत ही वेस्ट जाती है, बहुत सारी मेथी फिर चली जाती है उसमें। सो इस तरह से मैं काटने से पहले ही उसे धो लेती हूँ। सो अच्छे से धो भी जाती है और आराम से इजी भी रहता है धोने में, वो टाइम भी बहुत लगाता है ना काटने के बाद जब हम धोते हैं तो। सो ये हो गया। अब मैं यहाँ जूस निकाल रही हूँ अपने लिए और हस्बैंड के लिए। मौसमी ने तो स्मूदी पी ली है। सो अगेन मैं यहाँ मेंशन करना चाहूँगी, बीट है, कैरेट है, आप अपने जीवन में एवरीडे की रूटीन में इसे इन्वॉल्व कर लीजिए। ये बहुत ही हेल्दी होता है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है हमारे kidney पेशेंट के लिए। और बीट तो ख़ास हीमोग्लोबिन बढ़ाता ही है, कैरेट भी हो गया, वो भी हीमोग्लोबिन बढ़ाता है। सो जैसे हम सबको पता है ना, हीमोग्लोबिन हमारा इतना जल्दी से नहीं बढ़ता है kidney के कुछ दवाइयों की वजह से। सो इसे भी इंक्लूड कर लीजिए आप। मैं बेल पेपर वगैरह भी डालती हूँ, लेकिन आज उसका दिल नहीं किया हम दोनों में से किसी को भी। सो सिर्फ यहाँ मैं सैलरी, बीट एंड कैरेट ले रही हूँ। सैलरी नहीं मिल रही है तो कोई बात नहीं, लेकिन बीट, कैरेट, बेल पेपर ये सारी चीज़ें तो लेनी ही चाहिए। और बेल पेपर भी हमें एवरीडे हमारे रूटीन में डेफिनेटली यूज़ करना चाहिए। वो भी हमारे kidney के लिए बहुत ही बेनिफिट्स हैं, बहुत ही हेल्दी हैं। सो ये बिना झिझक आप खा सकते हो ये सारी चीज़ें आराम से। आप लोग पूछते हो ना डाइट में क्या खाते हो, सो मैं आपको हमेशा कहती हूँ कि व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर किया करूँगी जो जो मैं खाती हूँ। सो बस यहाँ पे मैंने हल्दी को काट लिया था और उसके अंदर नमक और नींबू डाल दिया था। थोड़ी सी विनेगर डाली है मैंने यहाँ पर, विनेगर नहीं यूज़ करती हूँ मैं जनरली, लेकिन आज थोड़ी सी मुझे ये ढीली ढीली सी लग रही थी। इतने जैसे मैंने लास्ट ब्लॉग में कहा था, इतने फ्रेश वेजिटेबल नहीं मिले थे मुझे इंडियन मार्केट में से। सो ये बिगड़ भी बहुत जल्दी जाती है, इतने इसमें ना फंगस भी बहुत जल्दी आ जाता है, इस हिसाब से थोड़ा विनेगर डाल दिया था। अच्छा, मैं यहाँ गोटा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। एक्चुअली ऑलरेडी शॉर्ट वीडियो मैंने डाल दी है, अगर आप चेक कर सकते हो, कुछ भी मैं यहाँ मिस कर दूँ तो। सो यहाँ दो कप मैंने चने का आटा लिया था, ग्राम फ्लावर, आधा कप सूजी, दो टीस्पून सॉल्ट, अजवाइन वन टीस्पून और बहुत सारा थोड़ा सा कूटा हुआ यहाँ कोरिएंडर सीड है, धनिया का सीड आता है वो डाला है, तिल डाला है यहाँ पे और हींग, ये क्रश ब्लैक पेपर, क्रश नहीं क्रैक्ड है, वो डाल दिया इसमें। और ये मिक्सर आप इस तरह से मिक्स करके एयर टाइट कंटेनर में आप दो से तीन महीने आराम से इसे रख सकते हो जब भी आपको चाहिए। बस इसके अंदर आगे जो भी आप ऐड करना चाहते हो वो ऐड करके आप इसे बना सकते हो। तो इस तरह से इसे रख सकते हो। सो यहाँ मैंने इंस्टा के लिए थोड़ा आई मीन ना शॉर्ट वीडियो के लिए शूट किया था, वही मैं यहाँ बता रही हूँ यहाँ पे। फिर आगे उसी जो फ्लावर अभी मिक्स किया था ना उसके अंदर मैंने दो टीस्पून ऑयल लिया है और जो घी का नीचे का बचता है ना वो थोड़ा सा डाल दिया था, अराउंड वन टेबल स्पून जितना। उसके बाद यहाँ मेथी की भाजी और धनिया डाला है खूब सारा। धनिया के जो स्टेम आते हैं ना वो भी आप इसमें डाला करो, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और मेथी की भाजी के भी स्टेम होते हैं ना वो भी डाल दिया करो इसके अंदर, सो बहुत ही टेस्टी लगते हैं इसमें। अगर आप यूज़ ऑलरेडी कर रहे हो देन इज़ नो प्रॉब्लम, मुझे पता है कई लोग करते ही होंगे, लेकिन मैं जिस तरह से बना रही हूँ ना वो आप, आपके साथ शेयर किया मैंने। और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मैंने इसे अच्छा सा बैटर बना लिया है। मैंने अनियन भी डाला है इसके अंदर, अनियन एंड ग्रीन चिली आप अपने हिसाब से कर सकते हो। मैं इस तरह से बनाती हूँ और काफ़ी टेस्टी बनते हैं। सो यहाँ पे मैं थोड़ी सी पूरियाँ भी बना रही हूँ मेथी और धनिया डाल के, क्योंकि कल हम लोग को फिर से वो हाउसेस देखने जाना है। सो morning से हम लोग निकल जाते हैं ना, सो बाहर का फिर इतना अच्छा नहीं रहता खाने का। सो थोड़ी पूरियाँ कल के लिए अभी से बना दे रही हूँ जिससे हम लोग लेके जा सकें। सो बस ये पूरी की रेसिपी क्या शेयर करना ना सबको आता है, अगर कोई बोलेगा तो मैं कर दूँगी, अदरवाइज़ वही मसाले वाली पूरी, उसके अंदर बस धनिया और मेथी की भाजी डाल दी है।
सो, हाँ जी, एक्चुअली यहाँ पे ना थोड़ी सी मेरी आज लाइटिंग प्रॉब्लम हो रही होगी, क्योंकि जैसे मैंने कहा ना तीन चार लोगों के साथ आज मैंने इंस्टा पे बात की, उन लोगों का कॉल आया था। सो, मैं चार्ज भी करना भूल गई थी रात को फ़ोन, सो मेरी बैटरी भी डाउन हो गई थी। सो ये मेरा एक पुराना वाला फ़ोन है ना, उसी से मैं आज व्लॉगिंग कर रही हूँ। लेकिन चलो कोई बात नहीं, आप भी एडजस्ट कर लेना। हम मेरा फ़ोन अगर इन चीज़ों के लिए काम ना आए, जो मैंने चैनल ही इसी पर्पज़ से खोला है, तो कोई पॉइंट ही नहीं है ना कि मैं व्लॉगिंग के लिए उसे बचा के रखूँ, ये भी को, कोई बात नहीं हुई। सो ये देखिए दही भी हो गई है यहाँ पे पाँच घंटे में कंप्लीट, और आप देख सकते हो कितनी थिक दही हुई है। और यहाँ की मिल्क तो होल मिल्क कहते हैं, लेकिन फ़ैट इसमें कम होता है, लेकिन फिर भी बहुत अच्छे से जम जाती है। इंस्टेंट पॉट मुझे बहुत ही पसंद है, इस स्पेशली दही के लिए। सो बस यहाँ पे ये मैं गोटा वगैरह फ्राई कर लूँगी मेथी के, और पूरी सबसे पहले मैंने पूरियाँ तरह फ्राई कर ली थी यहाँ पे। सो जैसे मैंने कहा थोड़ा सा अंधेरा फील होगा क्योंकि वो फ़ोन पुराना वाला है ना, तो अच्छे से लाइटनिंग नहीं आ रही है, लेकिन आप एडजस्ट कर लेना क्योंकि ये किसी अच्छे पर्पज़ के लिए मेरा फ़ोन यूज़ हुआ था। सो आप भी थोड़ा एडजस्ट कर लेना इस चीज़ को। सो बस यही है। सो अगेन जिन जिन लोगों की kidney transplant होनी है इस week, wish you very best of luck. आपकी सेहत बहुत अच्छी रहे और बिल्कुल भी डरना नहीं है। वो लोग थोड़ा सा डर लग रहा था उन लोगों को, ऑब्वियस है सभी को होता है, इतनी बड़ी ट्रांसप्लांट होने वाली है, सो डेफिनेटली। सो आप भी अपना एक्सपीरियंस शेयर किया कीजिए मुझसे, और मुझे भी बहुत मोटिवेशन मिलता है आप लोगों को इस तरह से देख के ना। सो, बस यहाँ पे ये देखिए मैंने बनाया था गोटा, सो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि मैंने वेजिटेबल भी लिया है साइड में, सब्जी नहीं लिया, सब्जी में काफ़ी ऑयल होता है ना। सो, बस इस तरह से मैनेज करना है खाने को, क्योंकि ऑलरेडी हम फ्राई food खा रहे हैं। सो, मैंने बेल पेपर और अनियन को पहले व्लॉग में बताया किस तरह से सौटे करती हूँ, बहुत ही कम ऑयल में उसे सौटे करके सारे all types of bell peppers मैंने लिए थे। और यहाँ पूरियाँ मैंने पैक कर ली है कल के लिए अभी से। और ये जो टॉवेल था ना जिसके ऊपर मेथी की भाजी धनिया वगैरह धो के सुखाया था, हल्दी वगैरह, सो उसको भी मैं अब धोने डाल दूँगी। जनरली लॉन्ड्री सुबह होती है, लेकिन आज मैं शाम को कर रही हूँ क्योंकि ये सारी चीज़ें मुझे धोने भी डालनी थी साथ ही साथ। सो आई होप सो ये छोटा सा ब्लॉग आपको आज का पसंद आया हो। पसंद आया तो लाइक कमेंट ज़रूर से करना। चलिए फिर मिलते हैं अगले ब्लॉग में। Until then take care and bye bye.